हेलो फ्रेंड, आपका हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। तो फ्रेंड, आज मैं आपको बताऊंगा अगर आपके इलेक्ट्रॉनिक कांटे के नंबर भागने की प्रॉब्लम है तो उन प्रॉब्लम को कैसे आप सही करोगे। तो यह सब मैं आपको यहाँ पर सिखाने वाला हूँ आज। अगर आपके इलेक्ट्रॉनिक कांटे में भी नंबर भागने की प्रॉब्लम है तो मैं देखिए यहाँ पर आपको बताता हूँ। कभी कभी क्या होता है, बैटरी भी ख़राब होती है, इस वजह से भी नंबर भागते हैं। तो बैटरी को हम जो है चेक कर लेंगे। तो बैटरी तो हमें लगभग लगभग जो ठीक नज़र आ रही है, लेकिन फिर भी हम चेक कर लेते हैं और वोल्टेज चेक कर लेते हैं कार्ड से कितनी वोल्टेज आ रही है। तो मैंने यहाँ पर देखिए, पहले हम इसकी जो है दोनों तारों को छील लेंगे, प्लस माइनस तार है, इन तारों को छील लेते हैं और इसके बाद में हम ये प्लग लगा देते हैं। लाइट में हमने ये प्लग लगा दिया। अब दोनों दोनों पॉजिटिव नेगेटिव तार को पकड़ के प्रॉक्स लगा करके हम चेक कर लेंगे कितनी वोल्टेज आती है। पहले मीटर को हम सेट कर लेते हैं। मीटर हमने सेट कर लिया है। अब इसकी वोल्टेज जो है चेक करते हैं तो लगभग छः पॉइंट फोर थ्री वोल्टेज आ रही है। ये वोल्टेज ठीक है, इतनी वोल्टेज आनी चाहिए और साढ़े सात वोल्टेज तक आए तो बढ़िया है। तो मैं यहाँ पे इसकी आईसी को चेंज करूँगा और इस वोल्टेज को साढ़े सात वोल्टेज तक लेके आऊँगा और साढ़े छः वोल्टेज भी है फिर भी सही है, लेकिन जो है इसकी प्रॉब्लम जो है इसकी आईसी से जो है हो सकती है। वैसे तो आईसी का काम जो है बैटरी को चार्ज करने का है, लेकिन कभी-कभी जो है एरर आ जाता है जिस वजह से बैटरी चार्ज नहीं होती है और वोल्टेज पूरी दिखाता है लेकिन बैटरी चार्ज नहीं हो पाती है। ये कार ये जो है अठहत्तर जीरो आठ यहाँ पर आईसी लगी हुई है, ये हो सकता है ख़राब हो गई हो। कभी कभी वैसे कभी कभी बाई चांस होता है, वैसे तो नहीं होता है। कभी कभी वोल्टेज पूरी दिखाता है लेकिन करंट नहीं आ पाता है, जिस वजह से बैटरी जो है चार्ज नहीं होती है और नंबर भागने की प्रॉब्लम आने लग जाती है। तो मैं यहाँ पर आईसी को जो है चेंज कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं खोल के आईसी को चेंज करूँगा। फटाफट मैं इसके ऊपर से हीट सिंक को निकाल लेता हूँ। हीट सिंक को मैंने खोल लिया है और हीट सिंक का काम इतना ही होता है, आईसी जब गर्म हो तो उसको ठंडा करने का। मैं यहाँ पर थोड़ा सा पेस्ट लगा लेता हूँ इससे कि सोल्डरिंग आसानी से हो जाए।
तो फ्रेंड मैं यहाँ पे पेस्ट लगाने के बाद यहाँ पर डिसोल्डरिंग कर रहा हूँ, तो ये आसानी से जो हमारी आईसी बाहर आ जाएगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पेस्ट लगाने के बाद जैसे ही इस पर लगाता हूँ, आईसी देखिए निकल गई, कितनी आसानी से आईसी निकल गई और वैसे आसानी से नहीं निकलती है। तो ये आप देख सकते हो ये आईसी जो अठहत्तर जीरो आठ है, अगर आपको दिखाई दे रही होगी तो मैं थोड़ा पास करके दिखा देता हूँ। अठहत्तर जीरो आईसी चेंज, अब ये दूसरी नई आईसी है, मैं इसको यहाँ पे लगाऊंगा। तो इस तरीके से पहले हम यहाँ पे फंसा लेते हैं, अगर नहीं फंसती है तो इस तरीके से अंदर धकेलना है और फंस जाएगी। तो मैंने फंसा लिया। अब यहाँ पे जो है दोबारा से सोल्डरिंग करता हूँ, बढ़िया करके सोल्डरिंग कर देनी है, इससे कि दिक्कत ना आए। तो मैंने यहाँ पे देखिए सोल्डरिंग कर दी है। देखिए मैं तीनों जो है अलग-अलग करके सोल्डरिंग करनी है, तीनों को जो है इसमें जो है टच नहीं हो पाए। इसमें जो है बीच वाला सोर्स है ये कॉमन रहता है और एक उधर का इमीटर और एक कलेक्टर रहता है, तो इनको जो है आपस में टच ना हो। तो अब मैं फिर से इसमें जो है प्लग लगा लेता हूँ। लाइट में मैंने प्लग लगा लिया है। अब इसकी हम फिर से वोल्टेज चेक करेंगे और इसके नंबर देखेंगे, भाग तो नहीं रहे, लेकिन नंबर अभी भी भाग रहे हैं, फिर भी प्रॉब्लम है इसमें। तो अब दूसरा सॉल्यूशन देखेंगे, दूसरा क्या सॉल्यूशन हो सकता है। तो फ्रेंड इसकी वोल्टेज फिर से हम चेक कर लेते हैं कितनी वोल्टेज इसमें आ रही है। मैंने प्लग लगा दिया है और पॉजिटिव नेगेटिव को और अप्रॉक्स में लगाता हूँ। तो देखिए साढ़े छः लगभग वोल्टेज आ रही है। ये भी वोल्टेज सही है, इतनी वोल्टेज छः वोल्ट की बैटरी को साढ़े छः वोल्ट, साढ़े छः वोल्ट जो है डीसी चार्ज कर सकती है, इतना इतनी वोल्टेज लगभग सही है। और साढ़े सात होती तो और और भी बढ़िया रहता। तो यहाँ पर देखिए मैं प्रोग्रामिंग आईसी को बाहर निकाल रहा हूँ और प्रोग्रामिंग आईसी को जो है बढ़िया करके साफ़ कर लेंगे। इसकी जितने भी जो है बाहर को पिनें निकली हुई हैं, इन पिनों को बढ़िया करके घिस के साफ़। कभी-कभी होता है इनमें जो कार्बन जम जाता है, जिस कारण से कांटेक्ट सही से नहीं मिल पाता है और नंबर भागने की प्रॉब्लम आ सकती है। तो फ्रेंड यहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कितनी तरीके से जो है नंबर भागने की प्रॉब्लम आ, आ सकती है। कोई एक प्रॉब्लम नहीं होती है, नंबर भागने की बहुत सारी प्रॉब्लम होती हैं। तो मैं यहाँ पर जो है इसके कॉन्टैक्टर को भी साफ़ कर लेता हूँ, जो कि आईसी होल्डर है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा पेट्रोल लगाऊंगा, ये इसमें पेट्रोल भरा हुआ है, पेट्रोल लगा के बढ़िया करके साफ़ कर लेंगे।
अगर ज़्यादा गंदगी हो रही हो तो कोई नुकीली सी चीज़ लेंगे और इसके अंदर घिस के इसको साफ़ करेंगे। तो अभी मैं ऐसे ही साफ़ कर लेता हूँ। तो इस तरीके से कोई नुकीली चीज़ लेकर के इसके होल्डर को भी साफ़ कर लेंगे। मेरे पास जो है यहाँ पर ब्लेड है, मैं इस ब्लेड से इसको साफ़ कर लेता हूँ। सभी को एक एक करके साफ़ कर लेंगे। एक बार फिर से ब्रुश मार लेंगे। साफ़ करने के बाद आईसी को जो है फिर से हम यहाँ पर लगा देते हैं, इंसर्ट कर देते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर लगा दी है। अब यहाँ पर एफ आर सी वायर को लगाएंगे और फिर से हम एक बार चेक करेंगे। तो ये मैंने देखिए फ्रेंड कांटे को ऑन कर दिया है। तो आप देख सकते हो नंबर भागने की प्रॉब्लम हमारी solve हो चुकी है। कोई भी नंबर नहीं भाग रहा है, आप देख सकते हो। तो इस तरीके से आप जो है प्रॉब्लम को solve कर सकते हो। नंबर भागने की प्रॉब्लम हमारी solve हो गई। कभी-कभी होता है कि ये सब तरीके काम नहीं करते हैं, उस टाइम पर हमें जो है पूरी की पूरी जो है मदरबोर्ड ही चेंज करना पड़ता है। फिर ये मदरबोर्ड रिपेयर नहीं होता है, नया ही मदरबोर्ड पड़ता है। इसके बाद ही हमारी प्रॉब्लम solve होती है। और कभी-कभी होता है कि लोड सेल में भी दिक्कत हो, उस वजह से भी नंबर जो है भागने लग, लग जाते हैं। तो फ्रेंड हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए। धन्यवाद। यहाँ पर मैं दो के जी का बाट रख के आपको चेक करा देता हूँ। तो ये देखिए।